राजगर जिले के बोडा नगर में चल रहे 18 प्लस वैक्सिन को लेकर युवाओं में काफी उत्साह देखा जा रहा है हर रोज 170 वैक्सिन डोज बोडा नगर पंचायत परिशत को उपलब्द करवाय जा रहे हैं सुबह 7 बजे से ही टोकन लेने के लिए युवा कतार में नजर आ रहे हैं कोरोना संक्रमन्ट से सुरक्षित रहने के लिए दो गस की दूरी और कोरोना वैक्सिनेशन जरूरी है यही वज़ा है कि अब कोरोना वैक्सिनेशन को लेकर युवाओं में खासा उत्साह देखने को मिला बात करें नर्सिंगर तैसिल के बोड़ा की तो प्रति दिन 170 युवाओं को कोरोना वैक्सिनेशन का पहरा डोस लगाया जा रहा है हालांकि वेक्सिनेशन के लिए प्रतिरियन तीन सो से ज़ादा युवा पहुच रहे हैं जिसके चलते प्रशासन से कोरोना टोकन बढ़ाने की मांग की जा रही है अभी आपने टीका करण करवा है फस्ट डोजे क्या उम्र है आपकी? 44 44 क्या सब्सक्राइब कर रहा है आप नार्मल लगा है सभी आपका लोगों से क्या कहना जाएंगे क्या लग रहा है टीका लगवाने के बाद अच्छा लग रहा है वंदना नाम देव अभी तक यहां पर आज ज़रे किते वेक्समेंस वंच रहा हैं 150 अभी तक लगम चेम फूरे कोई किते एक्सिन पर रहा है हम एकसो सब्सक्राइब पर एकसो पज़ा हो चुके हैं एकसों पर एकसफाटर में सब्सक्राइबоля इसंटराइब कर लगा है आदा घंटे के लिए अब्जर्वेशन में रखा जाता है इसके बाद चोरा से दिन बाद है मैं संजर आठोर और यह जो कोवी नेक्शन सेंटर है इस पर मुझे पाइटी द्वारा प्राभारी बनाया गया है इस के अंदर पर यहां पर 18 प्लस के वेक्सिनेशन हो रहा है यहां पर युवाओं में काफी उस्ता है और अभी तक आज तक यहां पर 510 वेक्सिन के टीके युवाओं द्वारा लगवाए जा चुके है युवा काफी उस्तुक है और बढ़ जड़कर के इस्सा ले रहा है और लगभग लगभग एक बज़े दो फर एक बज़े तक काम खतम हो जाता है पूरा वेक्सिनेशन हो जाता है यहां पर टोकन के लिए जोगन जोस्ता की विए सुबे से पंचार में जो एक्सिनेशन अडारा प्रक्ष चम्राव अभी तक कित्ते लोग को वेक्सिन लगत तो तीन दिवस से बोड़ा नगर में अभी एटीन प्लस का वेक्सिनेशन चल है जिसमें अभी तीन दिन में चारसो पंचिनेशन लोग को फो घ्राय अभी एक दिन छोड़के जिसमें की बच्चों का ठीका करने है उसके बाद फिर एक दिवस्त और है जिसमें वेक्सिनेशन जाड़ी रहेगा तो मैं अपील करना चाहूंगी जो भी एकिन पशाने जो लग जाती है तो लोग कहीं नगाइश के प्रती जागरूप हो रहा है प्रशासन की जो उनकी योजना है उनको मतलब सावित होती नजीर आए उसके वाद को रोना को हराने के लिए लोगों में देख रहे हैं बोड़ा नगर के वासी में तो यह बहुत ही अच्छी बात है और यह सही तरीका है कि हम लोग पीछे छोड़ सकते हैं लोगों से अपील करना चाहती हूं कि जो भी जिनको भी एक डोस लग गया है वह अपनी बारी का इंतजार करें दूसरा अवश्य रूप से लगाएं क्योंकि इसी तरीके से हम कोरोना को हरा पाएंगे अभी जो भी हमारे पास गाइडलाइन्स आगी है पहले 45 दिन का था अब जैसे भी नहीं गाइडलाइन्स आईगी उसके अनुरूप असी दिन का शर्फ मेरे साब से भी है तो उस अनुरूप हम लोग को जैसा भी आएंगे तो सब लोग के पास मैसेज पहुंच जाएंगे और मैक्सिमम तरीके से अपना वेक्सिनेशन जरूर कर रहा है